बोल रहे हैं तो हम एक 3D अनिमेशन के जरीए इडा को भी बताने की कोशिश कर रहे हैं जो इस होसिल के आधार पर तयार किया गया है और इसमें हम देख रहे हैं किस तरह से इडा खड़ी हुई है और इडा ऐसा लगड़ा दो पाओं पर चलने वाला जीव रहा होगा लेकिन इसकी लंबाई भी 10 फीट थी तो हम कैसे रहे होंगे इंसान क्योंकि कई ऐसी कल्पनाएं भी जिए कि एक जमाने में इंसान बहुत लंबे चौड़े रहे होंगे बहुत उचे-उचे रहे होंगे और ये उस थियोरी को तो कम से कम जुटलाता है अब मैं कुछ इसके रुश्नी multip brightest दाना चाहे होगा अकतर में जो प्राइमेट टेशन शुरूऔ के प्राइमेट जिसके जिस समू के हम भी हैं जिस समू में है प्राइमेट में शुरू है लेमूर क्रीब इतने छोटे-छोटे लेमूर भी है ये इमाजन ए लेमूर जिसका वजन तरफ एक पाउंड रहा है ऐसा भी जिसका वजन सबसे चोटा लेमूर है उसका एक आउंस हो जाए है लेमूर की भी कई प्रजाती हैं अब ये इदा कहां फिट होता है ये मैं बताने के लिए आपको बताऊँ कि लेमूर्स जो सबसे कुराने प्राइमेट्स हैं जिससे बाद में मानलोग बने वो प्रेड़ो करें थे थे उनका जैसा मैंने पहले बताया उनका नाप और मूँ आगे की तरफ जैसे लोमडी के किसे होते हैं उनकी सूने की शक्ती काभी प्रबल थी खाने की चीजों को आपस में एक दूसरे को पहचानने के लिए सुनूने की शक्ती का प्रयोग करते हैं अब उनके अंदर नाखून जेरा कम थे उनके अंदर चार पैर वाले थे नीचे के जो सेकिंटो होती है मतलब गाँचे के साथ वाली तो उसका नाखून फड़ा बड़ा होता था क्ला की पंजे की तो उसका वो इस्तिमाल अपने आपको सफाई करने के लिए खुरसने के लिए इस्तिमाल लेमूर्स के दाथ ये ऐसे होता है जिसको एक उसरे को साथ करते थे एक उसरे को साथ करते थे अब लेमूर के अंदर ऐसी आपने देखी ये करेक्टर्स हैं एंफ्रोपॉइट जिसमें हम मानव लोग भी आते हैं उनके करेक्टर्स में ये आता है कि वो भाई पीडल लोकोमोशन है जो दो पहरों बेचे में आते हैं उनके अंदर सूने के शक्ती उतनी जादा नहीं थी अब ये जो जी मिला है इसका स्कैलेटन लिमूर वाला मतलब कापी प्रिमिट्व प्राइमेट वाला लेकिन इसके और जो चेरेक्टर्स हैं वो इंफ्रोपॉइड रेज के हैं जिसके मतलब ये है कि इसमें नाकून सारी उंगलियों में होना और फेज में जो टीफ वो कॉ और लेग्स और आमस डोनों लगव एक साइज के होना जो कि लेमूर से अलग है कि में लेमूर में पयर जरा लंबे समकें ये ऐसा दर्शाता है कि कडी है मानवर जासे जी मों कि और लेमूरبة जासे ज्णा जी तो इस से पहले ऐसी कडी हमार पस ने नाकी शक्लिन का रही यह एक बंदर की तरह एक वानर की तरह दिख्ती होंगी लंबूर की तरह दिख्ती होंगी। इसलियुनेी करहले होंगी लासफ या लिए 83 में ही हास्किल कर लिया था इडा bạn 16 साथ ? क्यों हुई देरी यह समझने में कि इडा इस कड़ी का एक हिस्ता हो सकती या कड़ी हो सकती है मानव सब्दिता के विकास की इस पर हम बाचीत करेंगे और साथी साथ इड़ा के बारे में आप ये भी जरूर जानना चाह रहे होंगे कि उससे क्या खाया होगा या क्या खाती होगी तो आखरी बार उससे क्या खाया था इसकी जनकारheid भी मिल पा रही हैं इड़ा के इस फॉसिल से ऐसी तमाम दिल्चस जानकारियों के साथ एक बार फिल लौटे हैं लेकिन छूटे से बेक के बार यह 21 करोड साल पुराना जीव भी आपर मौजूद है जो अब एक पौसिल में एक जीवाश्ट में तबदील हो चुका है और तीन करोड साल पता भी आप यह स्टूडियो में मौजूद है जो इस वक्तेरे हाथ में है और डॉक्टर एके शुकला भी मौजूद है जिनकी यह दोनों चीज़े हैं और वो हमें बता रहे हैं कि जीवाश्ट माकर क्या होते हैं और हमारे अतीज को जानने में कितने होते हैं यह बात हम इसलिए कर रहा है क्योंकि इडा को खोजा गया है हलाकि इडा 26 साल पहले ही मिल चुकी थी लेकिन अब इडा की एहनियत समझ में आई है और यह माना जा रहा है कि डार्विंग की जो मानो वितास की ठोरी है उसका एक हिस्टा उसकी एक कड़ी इडा भी ह है इडा क्यों ऐसा माना जा रहा है इस पर हम विस्टाव से आपको बताते हैं लेकिन ओस्ट्रो यूनिवर्सिटी के बैग्जानिक जैन्स पौजन का कहना है कि इडा को दुनिया के आठवे अजूबे का खिताब मिलना चाहिए जब आपको बताते हैं कि इडा को आज या क हथी इडा क्या हाली में मिली है इडा इन सारे सवालों का जवाब जानने के लिए आप बेचैन हैं अगर हां तो आईए हम आपकी बेचैनी को दूर कर देते हैं अगरे ही इडा माना विकास के रहस्यों को सुलजाने में मददगार साबिक हो सकती हैं लेकिन इडा का रहस्य हम खोलेंगे आपके सामने अगर आपको लगता है कि एडा की खोज हाली में हुई है तो आप सरासर गलत है क्योंकि एडा तो करीब 26 साल पहले ही मिल गई थी अब बनाते हैं कि 26 साल पहले कहां मिली थी एडा एडा की खोज जर्मनी में हुई थी इस सौसल को करीब 1983 में जर्मनी के स्रैंक्फूर्ट के पास मैसल पिट देखो जा गया था लेकिन तब शायद ही किसी को मालूम था कि एड़ा इस कदर मानव विकाथ के रहस्यों को सुलजाने की एक एहम करिमानी जाएगी इसलिए तब उसे हलके में लिया गया और सिर्फ एक शोपीज की तरह दीवार पटांग दिया गया लेकिन 2006 में एक डीलर ने नियोप के औक्टो युनिवरसिटी के नाच्रल हिस्ट्री म्यूजियम के डॉक्टर जॉन हुरं का ध्यान इस फॉसल की ओर दिलाया ये शुरू हुआ रिसर्च का सलसला और करीब दो साल तक इस जीवाशन पर विज्यानिकों ने कड़ी रिसर्च की और दो साल की कड़ी रिसर्च के बाद जॉक्टी टीम ने एड़ा के बारे में इन सारी जानकारियों का खुलाखा किया स्पेशल डेश लाइव इंडिया सारे रहस्या और उनके जवाद यहीं मौझूद हैं बस हम कैसे कैसे ढूंड पाते हैं उसका इंतुजार रहता है कैसे कैसे मानौ पहुँच पाता है अपने अतीज तक और एक एक कार फिर खुलाते होते चले जाते हैं जाहिर सी बात है इडा पहले भी मौझूद थी, सालों पहले भी मौझूद रही होगी, कभी जिंदा भी रही होगी, उसके जिवाश को 26 साल पहले खुज लिया गया था और अब यह पता लग जया है कि वो मानौ सब्दिता की कड़ी का एक हिस्सा हो सकती है, इस बारे में रिसर्च को आगे बढ़ाया जा रहा है, लेकिन जिसे यह जानकारी सबसे पहले मिले होगी, जाहिर सी बात है, वो बहुत रूमांजित हुआ होगा, वो बहुत खुश हुआ होगा, आपको भी अगर ऐसा कोई जिवाश मिलेगा तो जाहिर सी बात है, यह आपके लिए भी और इडा के बारे में ओस्लू उनिवल्सिटी के विग्यानिक जॉन हुरूम ने सबसे पहले परखा या जाना कि ये कितना महतुकून है क्या एलियत इडा किया उनका क्या कहना इस मसले पर भूबी सुंगे तुटु वे आपकोर्स नॉट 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 पो प्रजो़ी कर दी चुछ नॉट नॉंट नॉट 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 नॉट। नॉट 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 नॉटों तो नॉट नॉटु नॉट नॉट्टS नॉटए सूंडों ळी च में लिटूम नॉटॉट गण शाव लूट कर श सबसे आख भाषी bang guidelines through जो सिमिलर बनाती हैं जैसा अभी आप बाचीव में बता रहे थे कि फर मिले हैं और ये जीवाश्म जो है वैसा नहीं है जैसा इसकेलेटिन या देखने में भी लग रहा है कि सिर्फ फट्डियों का ढठाचा होगा बहुत सारी और जानकारियां और और भी चीज़ें मिली है इदा का जीवाश्म एक खास इस प्रकार से है कि पहली बार करीब 97% कंजर्वड रिमेंस मिले हैं किसी जीव के आम तोर के फॉसल जैसा आप यहां देख रहे हैं एक इतने बड़े जीव का इतने जरा सा फॉसल रह जाना इसी को दर्शाता है कि फॉसल रेर हैं और कंप्ली नहीं होते हैं इस से कहले मानव का कैसे विकास हुआ यह इस ऐसी एविडेंस से निर्वर करता है कि कहीं एक बोन का तकुड़ा मिला कहीं के नाखून मिला कहीं पर स्कल का हिस्सा मिला इनको आपस में जोड़ कर एक कड़ी बनाने की कुशिश करते हैं यह दर्शाने के जीवाश मिला है इतना complete है कि incredible अब fossil इतना incredibly complete होना अपने आप में एक अजूबत है क्योंकि fossil हर जेगे नहीं बन जाती है जीवाश बनने की एक खास प्रक्रिया होती है खास वातावरण चाहिए उसके लिए अब इसके जैसे बनने के लिए यह जरूरी है कि microbial decay जो bacteria से फंजा करता है और इसको कितम करता है बहुत धीरे होना चाहिए बहुत slow होना चाहिए इतना slow होना चाहिए कि वो जैसे जैसे उसका organic part fungus खाती रहती है तो इसका organic part replace हो धीरे-धीरे inorganic material